Good morning, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे और मेरी स्टोरी भैया दिल लगा के सुन रहे होंगे। तो दिल मतलब यार इतना दिल मत लगा लो कि सर दर्द हो जाए, ठीक है। स्टोरी है एंटरटेनमेंट के लिए है, बस आप किसी की ज़िंदगी सुन रहे हो, अगर उसकी ज़िंदगी में कुछ ऊपर नीचे आपकी सोच या ना सोचने से कुछ चेंज नहीं होने वाला, ठीक है। तो आप सिर्फ इसको एंटरटेनमेंट की तरह ही लें और एंटरटेनमेंट की तरह ही सुनें, ठीक है। आप उसमें ज़्यादा डीप ना जाएं। तो चलिए आप सबको ले चलते हैं प्रीवियस पार्ट की तरफ और सुनाते हैं कि अगले प्रीवियस पार्ट में हुआ क्या था। प्रीवियस पार्ट में ये हुआ था कि हमारी जो मैडम होती हैं अव्यांशी गुस्सा हो जाती हैं और इधर इनकी माँ थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग दिखाती हैं Raina की और Raina फिर वापस घर आती हैं। तो चलिए आगे देखते हैं होता है क्या। तो आगे ये होता है कि हमारी जो Raina होती हैं घर पहुंचती हैं और आयशा दरवाज़ा खोलती है तो वो जाती हैं और बीच रास्ते में दादी मिल जाती हैं, उनसे बातचीत होती है। तो वो कहती हैं कि दादी आप यहाँ हो तो वहाँ पे डाइनिंग टेबल पे कौन है? और डाइनिंग टेबल पे कहती हैं कि वो कुछ बोलती नहीं है। तब तक जया जी आती हैं, जया जी बोलती हैं कि तुम Raina को जाके देख लो अव्यांशी को। तो वो जाती है, कहती है हाँ हाँ माँ मैं तो भूल ही गई थी दादी, मैं आपसे बाद में मिलती हूँ। वो जाती है अव्यांशी के रूम में और देखती है अव्यांशी काफ़ी ज़्यादा कोशिश कर रही है उठने की, उससे हो ना पा रहा होता है। तो वो देख के भागते हुए जाती है, कहती कि अव्यांशी ये क्या कर रहे हो आप? तो कहती हैं कि जो करना चाहिए, क्योंकि मुझे इतने देर से वॉशरूम जाना है, कोई अभी तक मुझे देखने तक नहीं आया। हाँ, और तुम थी कहाँ? तुम बता के नहीं जा सकती थी, पाँच मिनट रुक नहीं सक पा रही थी, इतनी जल्दी थी तुम्हें घर जाने की। तो कहती कि आप गुस्सा क्यों हो रही हैं? तो कहती हैं कि मैं गुस्सा हो रही हूँ, लग रहा है मैं गुस्सा हो रही हूँ, कहाँ से लग रहा है कि मैं गुस्सा हो रही हूँ? मैं एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ, मेरे क्वेश्चन का जवाब चाहिए मुझे। हाँ, तुम्हें तुम्हारी जिम्मेदारी का एहसास है कि नहीं? तुम कुछ भी करती हो Raina, हाँ तुम्हें कुछ भी करना होता है किसी भी वक्त, कुछ मतलब कुछ समझ रही हो ना? तुम एक शादीशुदा व्यक्ति के साथ रह रही हो और ऊपर से तुम खुद हो, तो तुमको रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी पूरी नहीं करनी चाहिए। तो कहती है कि क्या बोल रहे हो आप यार, मैं, मेरे को पता है कि मैं शादीशुदा हूँ, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। तो कहती हैं कि नहीं, तुम्हें बताने की ही ज़रूरत है, अगर तुम्हें पता होता तो तुम ये ना करती, बिना बताए नहीं जाती। तो कहती कि मैंने कर क्या दिया है, तो आप ऐसे गुस्सा, अच्छा शांत हो जाओ, गुस्सा मत करो, चलो मैं आपको वॉशरूम ले चलती हूँ। तो कहती कि कोई ज़रूरत नहीं है, मैं चली जाऊँगी। वो जबरन कोशिश करती है, उठती है और फिर से खड़े होती है और बड़े बुरी तरह से उसके पैर में दर्द होता है। <clears throat> तो कहती है कि आप प्लीज़ मत करें, मैं कर दे रही हूँ, जितना गुस्सा करना है आप कर लेना बाद में। बड़े पेशेंस के साथ वो बोल रही होती है। और हाँ यार, एक चीज़ और कि जो हमारी जो कंगना है और जो प्रीत है, प्रीत की जो स्टोरी है, जो मैटर हुआ है, वो वहाँ से ख़त्म हो गया है। ये कंगना का मैटर है। कंगना ने क्या किया है वो आपको बाद में रीजंस पता चलेंगे। और मुझे नहीं लगता कि मुझे ये बोलने की ज़रूरत है कि कंगना ने फ्लैशबैक में जाके ऐसे किया था वैसे किया था। मैं अभी वो चीज़ नहीं बताऊंगी, जब उसकी आगे आगे देख लीजिए हो हो क्या रहा है, फिर उसके बाद से स्टोरी मैं पीछे का बताऊंगी कि पीछे स्टोरी में हुआ क्या था, कंगना से क्यों सब लोग चिढ़े हुए हैं, ठीक है। तो हम पहले स्टोरी को आगे कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। और जिसको इस बात से दिक्कत हो रही हो या मैंने बताया नहीं कि कंगना ने क्या किया और क्यों इसका नाम आगे लेके आई, या अभी मैंने बोल के ऐसे नहीं बताया कि हाँ उसके पीछे फ्लैशबैक है, भैया थोड़ा दिमाग खुद से भी लगा लेना कि हाँ जब कंगना का नाम इसमें आ रहा है तो ऑब्वियसली पीछे फ्लैशबैक होगा, ठीक है। तो मैं वो बाद में बताऊंगी, अभी इसको कंटिन्यू करते हैं। और रही बात एडवाइस की, तो अगर एडवाइस जब मांगी जाए तब देना चाहिए, बिना मांगे किसी को एडवाइस देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जब मैं बोलती हूँ, जब मैं पूछती हूँ तब बोलने की ज़रूरत है, अगर नहीं पूछती हूँ तब बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जब पूछ रही हूँ तो बोलना नहीं है, और जब नहीं मुझे जानना होता तब आप भैया आप आके ज्ञान दे रहे हो तो वो नहीं चलेगा यहाँ पर, ठीक है। मुझे ज्ञान जब लेनी होगी ना तो बहुत सारे मेरे अराउंड सराउंड के लोग हैं जो मुझे ज्ञान दे सकते हैं, बाकी मुझे किसी से ज्ञान की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक। तो मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी। और चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कहानी ये थी कि हाँ कहाँ थे, गुस्सा हो रही होती हैं वंशी और बहुत ज़्यादा गुस्सा होती हैं, और जो होता है वो कहती हैं कि नहीं मैं चली जाऊंगी, और कहती हैं यार अरे यार प्लीज़ ना अभी मान जाओ यार, मैं लेके चलती हूँ ना। तो फिर से वो व्हील चेयर लाती हैं, उनको उस पर बैठाती हैं, उनको वॉशरूम की तरफ लेके जाती हैं। <clears throat> वॉशरूम की तरफ लेके तो चली जाती हैं और उनको ले जाके टॉयलेट सीट पे बैठाती हैं और कहती हैं कि तुम जाओ यहाँ से, Raina को बोलती हैं। तो Raina कहती हैं कि मैं अगर चली जाऊंगी तो फिर आप वापस कैसे आओगे, तो मैं यहीं रुकती हूँ, आप कर लो। तो कहती कि अच्छा ऐसा? ठीक है, रुक जाओ, मैं करती हूँ। तो वो गुस्से में होती है, कहती है कि तुम जाओगी या नहीं? तो कहती हैं कि अच्छा मैं जा रही हूँ, गुस्सा मत हो। वो जाती हैं, दरवाज़े के बाहर खड़ी हो जाती हैं और काफ़ी देर लगता है उनको, काफ़ी देर लगता है। तो कहती हैं कि क्या हुआ, अभी मैं अंदर आऊँ, हेल्प की ज़रूरत है? तो कहती हैं कि नहीं, कोई हेल्प नहीं चाहिए तुम्हारी। तो कहती हैं कि क्या वो बच्चे क्यों गुस्सा हो रहे हो, मैं बोल रही हूँ ना कि मैं बताती हूँ आपको क्या हुआ था, अब प्लीज़ गुस्सा मत करें। तो कहती हैं कि हाँ हाँ मैं गुस्सा नहीं कर रही। और फिर आ, कहती कि आओ मुझे लेके चलो यहाँ से। तो अंदर जाती हैं तो वो दीवार के सहारे खड़ी होती हैं और अपने पैर के दर्द से वो काफ़ी परेशान होती हैं और उनको बोलती हैं कि क्या आपको बाथ लेना है? तो कहती हैं कि हाँ। तो कहती हैं कि चलिए ठीक है, मैं स्पंज बाथ आपको दे देती हूँ। तो कहती हैं कि नहीं, मुझे स्पंज बाथ नहीं चाहिए, मुझे प्रॉपर नहाना है। तो कहती हैं कि ठीक है। वो उनको शावर के नीचे ऐसे लाती है, एक चेयर टाइप लाती है, उस पर बैठाती है, उनके पैर को थोड़ा सा दूर और उनके हाथ को दूर रखते हुए शावर ऑन करती है और वो नहाती हैं कि जो हाथ और पैर गीला ना हो। थोड़ा सा कोशिश करती हैं बट थोड़ा सा हाथ गीला हो जाता है उनका और उनको नहलाने की कोशिश करती हैं। और इधर जैसे शावर ऑन होता है, हमारी जो अव्यांशी के जो कपड़े होते गीले होते हैं तो बॉडी पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट हो जाती है और उनको उनके कपड़े गीले होने पे ऐसे देखती हैं जब अव्यांशी को, तो हमारी Raina वही सुध बुध खोने लगती हैं। और जब उनको देखती हैं और उनके हाथ जो होते हैं अब इतने तेज़ शिवर कर रहे होते हैं कि उनकी तरफ आगे बढ़ाएं कैसे। ऊपर से वो गुस्से में और इतनी खूबसूरत लग रही होती हैं गीले कपड़ों में, तो कहती हैं कि क्या मैं ये चेंज कर दूँ? तो कहती हैं कि आ, चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, आंखें बंद करो। तो कहते हैं कि क्यों? तो कहती हैं कि बंद करो बोल रही हूँ ना। तो वो आंखें बंद करती हैं और कहती हैं कि कपड़े दो। तो बड़े एटीट्यूड से कपड़े ले तो लेती हैं, अब वो पहनेंगी कैसे और खोलेंगी कैसे, वो तो सोचा ही नहीं होता है। तो कहती हैं कि आंख बंद करे करे इस बटन को खोलो। तो वो बटन को खोलती हैं और उनके कपड़ों को निकालती हैं और वो पहनते हुए उनके हाथ उसमें फंस जाता है। तो जैसे ही हाथ फंसता है उनके मुंह से आउच निकलता है। कहती हैं कि उनकी आंखें खुल जाती हैं, कहती हैं क्या हुआ अभी, आप ठीक तो हो ना? तो वो देखती हैं कि हमारे जो अभी होती हैं वो उनके गीले बालों में बहुत ज़्यादा अच्छी दिख रही होती है। मतलब होता ना वो फेस पे पानी के बूंदे और उनके लिप्स यूं गीले और उनके बॉडी पे गीले गीले ये पानी के बूंदे एक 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 करके मोती की तरह चमक रहे होते हैं। और देखते ही हमारी Raina सुध बुध तो खोती ही है और कहती हैं कि आराम से ना, क्या जल्दी है आपको, हाँ किस बात का गुस्सा है। और उनके धीरे से हाथ को निकालती हैं और जब उनकी नज़र उनके ना हुए बटन पे, बंद हुए ना हुए बटन पे उनकी नज़र जब पड़ती है तो उनको देख के उनकी दिलो दिमाग में बेचैनी छाने लगती है। तो कहती है कि नहीं नहीं नहीं, अभी भी अभी भी अभी को चोट लगी, नहीं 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 रहना, नहीं नहीं, ऐसा वो दिमाग को समझा रही होती हैं और उनके बटन्स को वो लगाती हैं और उनको चेंज कराती हैं ठीक से। और अव्यांशी यूँ कह लें कि अव्यांशी को थोड़ा सा अच्छा भी लगा होता है कि मतलब ऐसे देखने के बाद भी उसने कुछ रिएक्ट नहीं किया होता, कुछ कहा नहीं होता है। तो वो जो होता है ना कि थोड़ी सी बेचैनी और थोड़ी सी सांसें तेज़ तो अव्यांशी को भी महसूस हुई होती है, मगर ख़ुद पे वो कंट्रोल करती है। इस बात की मुझे उसे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। इधर इसको चेंज करा के वो बाथरूम से बाहर लाती है और वो ख़ुद भी गीली हो चुकी होती है। तो कहती है कि आप आपको मैं यहाँ पे बैठा रही हूँ, आप ऐसे ही बैठे रहिएगा और मैं अभी नहा के आती हूँ। तो कहती हैं कि क्यों तुम नहा के नहीं आई थी? नहीं मैं नहा तो ली थी बट आपके ये स्नान ध्यान कराने में गीले हो गए कपड़े, तो मैं जाके नहा के आती हूँ। तो कहती हैं कि कहाँ जा रही हो? तो कहती हैं अपने कमरे में। तो कहती हैं कि यहीं पे नहा लो। तो हम कहती हैं कि क्यों यहाँ पे मैं क्यों नहाऊँ? तो कहती हैं बस यूँ ही, अभी आपका गुस्सा ख़त्म हो गया? तो कहती हैं कि नहीं मेरा गुस्सा ख़त्म नहीं हुआ है और अभी मुझे तुमसे बहुत सारे सवाल करने हैं। और वो काफ़ी ज़्यादा इरिटेटेड साउंड कर रही होती हैं, फिर भी वो कहती हैं, ठीक है, मैं फ्रेश होकर आती हूँ। वो वार्डरोब से उनके ही कुछ कपड़े उसमें रखे हुए होते हैं, लोअर टी शर्ट वगैरह रखी हुई होती है तो वो निकालती हैं और जाती हैं, फ्रेश होती हैं और वो कपड़े पहन के बाहर आती हैं। बाहर आती हैं तो Raina से पूछती व्यांशी से पूछती हैं कि मैं आपके लिए नाश्ता लेके आऊँ? तो कहती हैं कि हाँ ठीक है, दवाई लेना है मुझे। तो कहते हैं कि ऐसा क्यों लग रहा है, आप कुछ छुपा रहे हो, कुछ बात है, कुछ हुआ है? तो कहते हैं कि नहीं, कुछ नहीं हुआ है। क्या तुमने एंट्री लेते वक्त नहीं देखा? तो कहते हैं कि क्या नहीं देखा, मुझे तो कुछ नहीं दिया। अच्छा हमारे घर पे कौन आया है? तो कहती हैं कि आ, तुमने मिला नहीं? तो कहते हैं कि नहीं। तो कहती हैं कि जाके मिल लो। तो कहती हैं ओके। तो कहती हैं कि कुछ बात हुई है, कुछ हुआ है क्या? तो कहती हैं कि नहीं नहीं, तुम जाओ मिलो। तो बता तो दो कौन आया है हमारे घर पे। तो कहती हैं कि कंगना। तो जैसे नाम सुनती हो शॉक्ड हो जाती हैं और कहते हैं कि वो क्या कर रही हैं यहाँ पे? तो कहती हैं कि और वो आशीष भैया से शादी कर ली हैं। कहती क्या व्हाट, ये ये कब हुआ और ये कैसे हुआ? तो कहती हैं कि तुम कल घर गई थी और उसी दौरान आशीष भैया ने शादी करके अचानक से घर पे आ गए और मुझे समझ नहीं आया कि मैं कैसे रिएक्ट करूँ, दादी को क्या समझाऊँ, मम्मी को क्या समझाऊँ, या दादा को, या आयशा, सबके दिमाग और जहन में जो क्वेश्चन है मैं उनको कैसे डील करूँ, कैसे जवाब दूँ कि कंगना ने क्या किया है। मैं सबको प्रॉपर बता भी नहीं सकती। तो खैर घर वालों का तो इसलिए नाराज़गी होती है क्योंकि कंगना और आशीष ने बस बिना बताए शादी कर ली होती है इसलिए। मगर असली रीज़न अव्यांशी और Raina को पता होता है कि अव्यांशी इतनी ज़्यादा क्यों चिढ़ी है, गुस्सा क्यों हुई है। वो सिर्फ उसको पता होता है कि ऐसा आ, हमारी कंगना ने किया क्या है। प्रीत ने किया वो तो समझ आया, रवि ने किया वो भी समझ आया, मगर कंगना ने क्या किया?
जो लोग इसके बहुत ज़्यादा अच्छे फ्रेंड थे, अचानक से वही वही लोग उसके ज़िंदगी में दुश्मनों का रोल क्यों निभा रहे हैं? तो कहते हैं ना कि हमेशा ना घर का ही भेदी होता है, जो लंका दहन करता है। वैसे ही हमारी अव्यांशी की ज़िंदगी में होता है कि जो जिससे वो प्यार करती हैं, जिससे अपना मानती हैं, वही उनके विश्वास का खून करता है। तो कहती हैं कि फिर अब आप क्या करोगे? तो कहती हैं कि पता नहीं, मुझे नहीं पता। और तुम बिना बताए घर क्यों गई थी, ये बताओ। कहती है वो तो कहती हैं क्या वो? तो फिर वो बताती हैं कि माँ को सब पता चल गया। तो कहती हैं कि वो कैसे? तो कहती हैं कि उन्होंने कल मुझे एक वीडियो दिखाई थी और काफ़ी ज़्यादा नाराज़ थी। मैंने सारी बातें उनको बता दी और अब शायद वो मेरी बात समझ चुकी हैं। तो कहती हैं कि हाँ ठीक है, देखते हैं। ये सारी चीज़ें एक साथ ही क्यों आ रही, ये सब चीज़ें मतलब समझ नहीं आ रही होती है कि ये क्या हो रहा होता है। तो Raina बोलती हैं वंशी से कि आप प्लीज़ टेंशन ना लो, जल्दी से ठीक हो जाओ, फिर हम साथ में मिल के देखते हैं क्या करना है क्या नहीं करना है। Raina को इतनी तो चीज़ें क्लियर हो चुकी होती हैं कि बहुत कुछ होने वाला है, बट क्या वो तो पता नहीं है। और कंगना का नाम सुनते ही Raina के भी फेस से वो खुशी, वो कॉन्फिडेंस कहीं ना कहीं लूज़ हो चुका होता है। और इधर वो जाती है किचन में और खाना लेती हैं और जब खाना लेती हैं तो वो ले जा रही होती है अव्यांशी के लिए और इधर सब लोग नाश्ता कर चुके होते हैं। तो पीछे से जब वो कंगना आती हैं तो जब बोलती हैं कि कैसी हो Raina, तो वो घबरा के पीछे पलटती है, कहती है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो? तो कहती हैं कि मैं यहाँ नहीं करूँगी तो कहाँ जाऊँगी। तो कहती हैं कि मेरा मतलब है किचन में क्या कर रही हो? तो वो कहती हैं कि जिस अधिकार से तुम इस घर में रह रही हो उसी अधिकार से मैं भी यहाँ रहने आई हूँ, तो जाहिर सी बात है घर भी मेरा है तो किचन भी मेरा होगा, तो मुझे किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे कहाँ आना है, कहाँ जाना है, किससे बात करनी है, किससे बात नहीं करनी है। तो कहते हैं कि तुम्हें जिससे भी बात करना हो मुझसे और अव्यांशी से दूर रहो, ठीक है।
तो कहती है क्यों? ऐसे क्यों कह रही हो Raina, तुम्हें पता है ना कि मैं तुम्हारे लिए, वो इतना बोलते बोलते रुक जाती है। तो कहती हैं कि शट अप, समझी तुम, अपने कायदे में रहो। Raina बोलती हैं, कहती हैं कि तुम इतनी ज़्यादा वाहियात और बेकार इंसान हो, मुझे पता नहीं था। अगर मुझे पता होता तो मैं तुमको ना सच बता रही हूँ, घर में आने नहीं दी होती। खैर छोड़ो, तुम्हारा मुंह क्या लगना। और वो खाना का प्लेट उठाती है और चली जाती है Raina के कमरे की तरफ और बोलती है कि आप बैठा देती हूँ, आप नाश्ता कर लो। तो कहती हैं क्या हुआ Raina? तो कहती हैं कि कुछ नहीं। कहती हैं कि बोलोगी क्या हुआ? तो आप एक तो गुस्सा करना बंद कर दो यार, आप गुस्सा कर दो मुझे अच्छा नहीं लगता। तो कहते हैं कि हाँ ठीक है बोल रही हूँ, बोलो। तो वो बताती हैं कि कंगना ऐसे ऐसे बोल रही थी और कंगना पे वो फिर से एक बार और कहती हैं कि उसकी इतनी हिम्मत कि इतना कुछ वो बोले जा रही है मेरे घर में घुस के, मैं उसको बताऊंगी, एक बार ठीक होने दो। और तब तक उसके फ़ोन पे एक रिंग आती है, वो फ़ोन Raina उठाने ही वाली, अव्यांश उठाने ही वाली होती है, Raina उठाती है और उधर से उनके मैनेजर का कॉल होता है। तो कहती है कि मैम आपकी एक मीटिंग है और वो मीटिंग रिशेड्यूल नहीं हो सकती, तो क्या करना है। तो वो बोलती है अव्यांशी से कि एक कोई मीटिंग है, आपको वो मीटिंग अटेंड करनी पड़ेगी, रिशेड्यूल नहीं हो सकती। तो कहती हैं ठीक है मैं घर से ही वो बोल दो कि मैं देखूंगी और मीटिंग करूंगी और कॉन्फ्रेंस पे आने को बोलो। तो वो बोलती है उनके मैनेजर को और कॉन्फ्रेंस पे आने को बोलती हैं। तो कहती हैं कि ठीक है, आ, सारा अरेंजमेंट मैं करवाता हूँ मैम। और वो बोल के फ़ोन रख देता है। इधर अव्यांशी और Raina दोनों ही परेशान होते हैं, उनके ज़िंदगी में चल क्या रहा होता है उनको खुद समझ नहीं आ रहा होता कि अचानक से ये सारी चीज़ें कैसे और क्यों। वो अचानक से आशीष भाई ने शादी कर ली, और Raina की मॉम को पता चल गया। इधर चल क्या रहा है समझ नहीं आ रहा होता है। इधर हमारी स्नेहा काफ़ी परेशान होती हैं।
Raina उनका ध्यान रखते हुए टाइम को बता रही होती हैं और Raina उनके हाथ में जब अव्यांशी का फ़ोन होता है तो उनसे एक चैट खुल जाती है और वो चैट वो वहीं खड़े खड़े उनको नाश्ता देते वक्त पढ़ने लगती हैं। तो देखते हैं आगे दोस्तों क्या होता है बने रहिए स्टोरी में। Bye, take care.